आजकल ऑनलाइन पैसा कमाने का एक बहुत ही सरल तरीका है एफिलिएटेड मार्केटिंग। आजकल लगभग कंपनियां अपना एक एफिलिएटेड प्रोग्राम रन करती है, जिसके साथ लाखों लोग जुड़कर लाखों रुपए कमा रहे हैं। और ऐसे में हर किसी को एफिलिएटेड प्रोग्राम मिल जाए ये ज़रूरी नहीं है। तो ऐसे में हम आपके लिए एक एप्लीकेशंस लेकर आए हैं, जिस एप्लीकेशन से आप घर बैठे हज़ारों रुपए मंथ के कमा सकते हैं। और इसके लिए आपको कोई भी एफिलिएटेड प्रोग्राम में आपको जुड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या है ये एप्लीकेशंस, कैसे वर्क करता है, सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही हम नॉलेजफुल वीडियो आपके लिए हमेशा लेकर आते हैं। और साथ ही साथ आप नोटिफिकेशंस बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। तो आइए इसके लिए अब हम चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे।
इस एप्लीकेशन को सिंपल डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर पे टाइप करेंगे Earnkaro, तो ये एप्लीकेशन आपको दिख जाएगा। आप इसे ध्यान से देख लीजिए, ये एप्लीकेशंस का लोगो है और यहाँ पे एप्लीकेशंस के बारे में लिखा हुआ है कि Earnkaro, share deal and earn money from home. और इसे इंस्टॉल करना है तो इंस्टॉल करने के लिए हमें यहीं पे इंस्टॉल का बटन मिलता है। तो चलिए हम इस एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के लिए हम इसी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा जो एप्लीकेशंस है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। हमारा जो एप्लीकेशंस है वो इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद हमें यहीं पे ओपन करने का ऑप्शंस मिलता है। तो चलिए हम इस एप्लीकेशंस को ओपन करते हैं। जैसे हम ओपन पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एप्लीकेशंस का कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है और यहीं पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है वॉच how Earnkaro work. अगर आप पहले से इस एप्लीकेशंस में साइन अप कर रखे हैं तो आप यहां से लॉगिन के बटन पे क्लिक करके आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप नए हैं इस एप्लीकेशंस पे तो आपको यहां पे साइन अप पे क्लिक करके साइन अप करना पड़ेगा। तो चलिए हम नए हैं तो हम पहले यहाँ पे साइन अप करते हैं। साइन अप पे क्लिक करेंगे। जैसे हम साइन अप पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है।
उसके बाद ये एप्लीकेशन हमसे कुछ परमिशंस मांगता है। किसी भी एप्लीकेशंस को परमिशन देने से पहले आप उसे केयरफुली रीड कर लें कि वो किस तरह के परमिशंस आपसे मांग रहा है। जहाँ तक इस एप्लीकेशंस की बात है, ये हमसे हमारा लोकेशंस को एक्सेस करने की परमिशंस मांग रहा है। उसके लिए ये हमें तीन तरह के ऑप्शंस प्रोवाइड करता है। फर्स्ट में ये कहता है कि हम आपके लोकेशंस को हमेशा के लिए एक्सेस करना चाहते हैं। और दूसरा जो है ये कहता है कि हम आपके लोकेशंस को तब एक्सेस कर पाएंगे जब आप हमारे ऐप को यूज करेंगे। और तीसरा जो ऑप्शंस है ये कहता है कि अगर आप एप्लीकेशंस को लोकेशंस देना नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ से इसे आप डिनाई कर सकते हैं, जिससे ये आपके लोकेशंस को ये एप्लीकेशंस एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो हम सेकेंड वाले ऑप्शंस को चूज करते हैं।
या उसके बाद ये कहता है फ़ोन मेक योर फ़ोन कॉल्स वगैरह एक्सेस करने के लिए, तो फ़िलहाल हम इसे डिनाई कर देंगे। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक अकाउंट क्रिएट करेंगे। अकाउंट यहाँ पे कैसे क्रिएट कर सकते हैं, आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, ज्वाइन विथ Facebook. Facebook के माध्यम से आप चाहें ज्वाइन करना तो आप इस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मैनुअली इसमें अकाउंट क्रिएट करना तो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप अपना फुल नेम लिखेंगे, यहाँ पे ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पे आप पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे आप मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमें एक ओटीपी आएगा। देखिए हमें ओटीपी आ चुका है, तो चलिए हम यहाँ पे इन कर देते हैं। हमारा जो ओटीपी है टू सेवन, और एक बार मैं देख लेता हूँ, zero one zero seven, zero one zero seven. और उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते हैं, हमारा जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाता है। और
उसके बाद हमारे सामने एप्लीकेशन का कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। आप यूँ कह सकते हैं कि यह एप्लीकेशन का डेस्कबोर्ड है। अब हम आपको बताते हैं कि यह एप्लीकेशन वर्क कैसे करता है और आप इस एप्लीकेशन से कैसे पैसा अर्न कर सकते हैं। तो जब बात पैसे की हो रही है तो शुरुआत हम आपके प्रॉफिट से करते हैं। आप इस एप्लीकेशन से जो भी पैसा अर्न करेंगे वो सब के सब आपको यहीं पे शो करेगा। योर टोटल प्रॉफिट, आप जो भी अर्न करेंगे सारे के सारे अमाउंट आपको यहीं पे शो करेगा। और इस Platform पे आप क्या-क्या चीज़ें सेल कर सकते हैं और कैसे सेल कर सकते हैं हम सब बताएंगे। अगर यहाँ पे आप देखना चाहते हैं कि इस Platform पे आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेगा जिससे आप पैसा कमा सकते हैं, तो उसका एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। एक एक चीज़ें करके हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। अब जैसे बात करें हम सुपर सेलर्स की, तो यहाँ पे आपको सुपर सेलर्स का एक ऑप्शंस मिलता है और यहीं पे आपको मिल जाता है ए जियो। ए जियो जो एक ई कॉमर्स साइट है जहाँ से आप अपने ज़रूरत की चीज़ें परचेस करते हैं, वो भी है। मिंत्रा है। तो इस तरह के जो कंपनी है वो इस पे, इस Platform पे अवेलेबल है। कितनी कंपनियां, किस तरह की कंपनियां इस पे अवेलेबल है हम सब बताएंगे। उससे पहले हम इसमें कैटेगरीज देख लेते हैं किस किस तरह के कैटेगरीज हैं। अब देखिए इसी के साइड में बगल में ही आपको यहाँ पे मिल जाता है मैन फैशंस। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए T shirt, jeans, shirts, trousers के ऑप्शंस मिल जाते हैं। इसी तरह वोमेंस के। उसके बाद आप राइट से लेफ्ट की तरफ स्लॉट करेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग तरह के आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट के साइट पे देखते हैं कि क्या-क्या कैटेगरीज है, किस-किस तरह के प्रोडक्ट मिलते हैं, सेम उसी तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। जैसे यहाँ हम बात करें बैग्स एंड लगेज पे, आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसके ऑप्शंस आ जाते हैं। तो इस तरह से आपको इस पर वो सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। उसी तरह अगर हम यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स में जो चीज़ें इस Platform पे अवेलेबल है, इस एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, वो चीज़ें आपके सामने लाकर रख देता है। दूसरी चीज़ें हैं, यहाँ राइट हैंड साइड कॉर्नर पे आप जो थ्री लाइन देख रहे हैं, आप इस पे भी क्लिक करके आप इसके कैटेगरी को देख सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स है, ग्रॉसरी है, मेंस फैशंस है, वुमेंस है, मैन फुटवेयर है, इस तरह के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। जो भी चीज़ें आपको परचेज़ करना है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स करना है तो इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स में जो वहाँ पे भी दो चीज़ें दिखा रहा है, हेडफोन्स एंड मोबाइल एसेसरीज। तो ये दो ऑप्शन से है। ये दो, दो ऑप्शन ही क्यों दिखा रहे हैं ये भी हम आपको आगे चल के बताएंगे। उसके बाद अगर आप देखना चाहते हैं कि इस प्लेटफॉर्म पे आ, कितने ऐसे कंपनी है जो इस प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है और कौन से कंपनी का अगर हम प्रोडक्ट को सेल करते हैं तो उस पर हमें क्या प्रॉफिट मिलेगा, तो उसके लिए यहाँ पे प्रॉफिट एंड रेट का ऑप्शंस मिलता है। हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है और यहाँ पे ये एप्लीकेशंस वो सारे कंपनी के लिस्ट विथ प्रॉफिट के साथ लाकर रख देता है। जैसे फर्स्ट क्राई, जो फर्स्ट क्राई है, इस पर आपको देखिए यहाँ पे लिखता है अप टू थर्टी प्रॉफिट, यानी कि आप यहाँ पे तीस रुपये तक का प्रॉफिट कर सकते हैं, अप टू तीस लिखता है, ठीक है। उसी तरह से आप यहाँ पे देखें एस बी आई कार्ड का है, फ्लैट पंद्रह सौ तक का आपको प्रॉफिट दे रहा है। उसी तरह से देखिए ए जियो पे है, ये देखिए चौदह परसेंट तक का प्रॉफिट दे रहा है। और यहाँ पे मिंत्रा है जो आठ परसेंट तक का प्रॉफिट आपको इस पे दे रहा है। तो ये ऑप्शंस आपको इसमें मिलता है। अब देखिए इसमें आप कहीं भी देखेंगे, इसमें अभी अमेजोन और फ्लिपकार्ट फ़िलहाल नहीं है, पहले था इसमें, अभी नहीं है, अभी इस प्लेटफॉर्म से हटा दिया गया है। तो ये इसमें आते जाते रहते हैं, कोई कंपनी कभी आपको इसमें शो करेगा, कोई कंपनी कभी आपको शो नहीं करेगा। तो ये इनके अपने आपस के कुछ बॉन्डिंग होते हैं, उस अकॉर्डिंग होता होगा जो भी चीज़ें हो। तो अभी फ़िलहाल इसमें अमेजोन और फ्लिपकार्ट अवेलेबल नहीं है, इसीलिए आपको दो ही वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स में आ, दिखा रहा है, जो कि आपका हेडफोन है और मोबाइल एसेसरीज है। क्योंकि अभी इसमें जितने भी प्रोडक्ट आपको यहाँ पे ऐड है, मैक्सिमम जो है कि वो इलेक्ट्रॉनिक्स में ज़्यादा चीज़ें नहीं बेचता है, वो ज़्यादा जो सेल करता है वो आपको आ, फैशन से रिलेटेड सेल करता है, तो वो आपको यहाँ पे है। तो उस इसमें जितने भी कंपनी यहाँ पे आपको शो कर रहे हैं, यही कंपनी के प्रोडक्ट आपको इस प्लेटफॉर्म पे मिलेंगे। अगर इसमें आप हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे हिस्ट्री में जाकर आप देख सकते हैं, जो भी प्रोडक्ट आप शेयर करेंगे आपको यहाँ पे शो करेगा। जैसे मैंने यहाँ पे आ, कुछ प्रोडक्ट शेयर करके देखा था तो वो हमको यहाँ पे शो कर रहा है। और यहाँ पे आपको प्रोफाइल का ऑप्शंस मिलता है, जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। और यहाँ पे भी देखिए माई अर्निंग का ऑप्शंस मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे भी आप अपने आप प्रॉफिट देख सकते हैं। और यहाँ पे रेफरल जो भी आप रेफ़र करेंगे उसकी अर्निंग आप यहाँ पे देख सकते हैं। और आप अपने पेमेंट को यहीं से विड्रॉ कर सकते हैं। रिक्वेस्ट प्रॉफिट पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आप इस एप्लीकेशंस में जो अकाउंट नंबर आप ऐड करेंगे बैंक का, उसमें आप ट्रांसफ़र ले सकते हैं। ट्रांसफ़र लेने के लिए मिनिमम इसमें दस रुपये चाहिए, दस रुपये आपके हो जाते हैं तो आप उसको आप अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र ले सकते हैं। अब बात आती है कि इसमें हम पेमेंट अपने अकाउंट में लेंगे, लेकिन उसके लिए हम यहाँ पे अपना अकाउंट कैसे ऐड करेंगे, तो इसके लिए हम बैक आते हैं और यहीं पे आपको अकाउंट सेटिंग का ऑप्शंस मिलता है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको पेमेंट सेटिंग का ऑप्शंस आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक पेमेंट एनईएफटी के द्वारा आपको किया जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपने डिटेल फिल करना है, जैसे name of bank account holder, जिसके नाम पे आपका अकाउंट होगा उसका नाम डालेंगे, यहाँ पे बैंक नेम डालेंगे, बैंक ब्रांच नेम डालेंगे, बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, आईएफएससी कोड डालेंगे और यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डाल के सेव चेंजेस कर सकते हैं। तो ये मिलते हैं। अगर आप अपने पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन की पासवर्ड की बात हो रही है, तो ये आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ से आप अपने अकाउंट को ऐड कर लेंगे। अब आती है बात कि इससे आप कैसे कमा सकते हैं। तो चलिए हम इसमें से कोई एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हैं। सपोज मान के चलिए कि हम इलेक्ट्रॉनिक्स में ले लेते हैं हेडफोन पे, हम इस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो भी प्रोडक्ट है इस पर आपको यहाँ पे शो करने लगता है। सपोज मान के चलिए तो आपको यहीं पे ऑप्शंस मिल जाता है कि इसे सेल कौन कहाँ से हो रही है या मिंत्रा से हो रही है। तो यहाँ पे देखिए मिंत्रा का लोगो देखने को मिल जाता है। इस जो हेडफोन है इसका जो प्राइस की बात करें तो देखिए थ्री नाइन्टी नाइन में है और इस पे जो आपको प्रॉफिट होगा वो आपको सोलह रुपये होंगे। तो आप इसे कैसे आ, सेल कर सकते हैं, तो देखिए सेल करने के लिए यहाँ पे आप डायरेक्ट व्हाट्सअप पे आप शेयर कर सकते हैं, किसी के साथ, आप अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ, किसी के साथ आप शेयर कर सकते हैं। अगर आप दूसरे सोशल नेटवर्किंग साइट पे शेयर करना चाहते हैं जैसे Facebook, Twitter, इंस्टाग्राम, तो आप उसे यहाँ से शेयर कर सकते हैं। यहाँ शेयर का ऑप्शंस मिलता है। अगर आप चाहते हैं कहीं और, जैसे इस मोबाइल से आप यूज कर रहे हैं इस एप्लीकेशंस को और इसमें आपका Facebook अकाउंट नहीं है, कहीं और आ, इसके लिंक को लेकर आप शेयर करना चाहते हैं तो उसके ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं ऐड टू शेयर। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इसके लिंक कॉपी करने का ऑप्शंस मिल जाएगा। कैसे आपको हम बता देते हैं। सबसे पहले हम इसी से स्टार्ट करते हैं ऐड टू शेयर पे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको एक शेयर का ऑप्शन आ गया है, वन लिखा हुआ है। हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आ गया शेयर नाउ, यानी कि इस पर क्लिक करेंगे तो आप व्हाट्सअप पे यहाँ से डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं। और यहाँ पे है साइड में कॉपी लिंक, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो लिंक है वो कॉपी हो गया और इस लिंक के माध्यम से जो भी लोग इससे परचेज करेगा उस पर आपको सोलह रुपये का कमीशन आपके इसके एप्लीकेशन के वॉलेट में आ जाएगा। और इसको अगर यहाँ से हटाना है तो रिमूव का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से शेयर का ऑप्शन हट जाएगा। दूसरी बात कि अगर आप Facebook, Twitter, इंस्टाग्राम या कोई भी आ, सोशल मीडिया पर आप शेयर करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। शेयर का ऑप्शन से आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितने भी प्लेटफॉर्म पे आप शेयर कर सकते हैं जो आपके मोबाइल में अवेलेबल होगा वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे आ गया। यहाँ से आप व्हाट्सअप, ईमेल, मैसेज के थ्रू जो भी है आपका वहाँ पे आप शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे इस मोबाइल में Facebook वगैरह नहीं है इसलिए Facebook आपको नहीं दिखाई दे रहा है, आपके मोबाइल में शो कर जाएगा।
और अगर आप व्हाट्सअप पे शेयर करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप शेयर नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप डायरेक्ट ये आपको आपके व्हाट्सअप पे ले जाएगा और जिसे भी आप शेयर करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे और सेंड कर देंगे और यहाँ पे सेंड कर देंगे तो इस तरह से लिंक उसके पास चला जाएगा। अब इस लिंक के माध्यम से जैसे ही ये पर्सन इस प्रोडक्ट को शेयर करेगा उसके बाद आपके अकाउंट में पैसे जो आपका कमीशन है सोलह रुपये प्रॉफिट है वो आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे नीचे की तरफ एक चीज़ और आपको शो कर रहा है, मेक लिंक्स। ये क्या है, मेक लिंक्स क्या है, इसका कैसे यूज़ करेंगे? तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ से आप लिंक क्रिएट कर सकते हैं। कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। अभी कुछ दिन पहले इस प्लेटफॉर्म पे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट दोनों ऐड थे, तो हम अमेजॉन का एक एग्जांपल ले लेते हैं। तो चलिए हम अमेजॉन पे चलते हैं। जैसे हम अमेजोन पे आ गए, अगर इसमें से कोई भी एक प्रोडक्ट अगर आपको पसंद आता है तो हम उस प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे। सपोज हम इसमें ले लेते हैं और ये प्रोडक्ट हमें पसंद आया तो हम इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे एक शेयर का ऑप्शंस मिलता है, हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, कॉपी टू क्लिप बोर्ड पे हम क्लिक करके इस लिंक को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे पेस्ट लिंक है, हम यहाँ पे उस लिंक को पेस्ट करेंगे। जैसे हम पेस्ट करेंगे उसके बाद हम यहाँ पे मेक प्रॉफिट लिंक पे क्लिक कर देंगे। जैसे मेक प्रॉफिट लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहीं पे आपका लिंक क्रिएट हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल अभी इस प्लेटफॉर्म से अमेजोन हट गया है तो इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है इनवैलिड रिटेलर URL, यानी कि अभी इसमें नहीं है। अगर जैसे इस प्लेटफॉर्म पे आएगा तो आप वहाँ से लेके आप इस पर लिंक क्रिएट कर सकते हैं। उसी तरह आप एजियो है इस पर, तो एजियो पे कोई ऐसा प्रोडक्ट आपको पसंद आता है उसका लिंक आप यहाँ पे शॉर्ट करना चाहते हैं तो आप उसको लिंक शॉर्ट करके फिर उस लिंक को कॉपी करके आप किसी भी सोशल साइट पे शेयर कर सकते हैं और आप का जो कमीशंस होगा वो कमीशंस आपके अकाउंट में आ जाएगा। और इस एप्लीकेशंस को यूज करने में आपको किसी भी तरह की कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है या कुछ डाउट है जो आपको क्लियर करना है तो आप यहाँ प्रोफाइल में आएंगे और यहाँ पे आपको कॉल का ऑप्शंस मिलता है। आप इस पर कॉल करके आप इनके कस्टमर केयर से डायरेक्ट कम्युनिकेट कर सकते हैं। उसके बाद हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शंस मिलता है, इस माध्यम से भी आप आ, इनके टच में आ सकते हैं। उसके बाद ईमेल अस का ऑप्शंस मिलता है, आप ईमेल के माध्यम से भी आप अपनी डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर कोई लैंग्वेज अगर आप चेंज करना चाहते हैं आप इस एप्लीकेशंस का तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे चूज लैंग्वेज का ऑप्शंस मिलता है, इसमें काफ़ी लैंग्वेज मिल जाएगा। जो लैंग्वेज में आप इस एप्लीकेशंस को देखना चाहते हैं यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये भी ऑप्शंस आपको इसमें देखने को मिलता है। और इस एप्लीकेशन से आपको लॉग आउट होना है तो यहाँ नीचे की तरफ आपको लॉग आउट का ऑप्शंस मिलता है, इस पर क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को लॉग आउट कर सकते हैं, आप इससे बाहर आ सकते हैं।